आप सभी डॉक्टर Babasaheb Ambedkar की जयंती मनाने की तैयारियां कर रहे होंगे। निश्चित रूप से पूरा देश इस वक्त जयंती मनाने की तैयारी कर रहा है। राज्य सरकारें भी, अलग-अलग राज्य सरकारें भी तैयारियां कर रही हैं और इस बार तो केंद्र सरकार भी तैयारी कर रही है। साथ ही शांतिवन चिचोली जो कि नागपुर में स्थित है, जहां पर डॉक्टर Babasaheb Ambedkar से जुड़ी हुई बहुत सारी वस्तुएं रखी हुई हैं, वहां उसके एक नए भवन का उद्घाटन भी जो है वो प्रधानमंत्री करने वाले हैं और वो ऑनलाइन पद्धति से हालांकि वो उद्घाटन होने वाला है। लेकिन इस बार जो है डॉक्टर Babasaheb Ambedkar की जयंती मनाने के लिए सब में बहुत ज़बरदस्त का उत्साह है। हर साल की तरह इस साल भी बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। लेकिन नागपुर में एक ऐसा स्थान है जहां पर जयंती मनाने के लिए कोर्ट से अनुमति लेनी पड़ रही है। चौंक गए ना आप? नागपुर में, महाराष्ट्र में, जिसे हम बाबा साहब की कर्मभूमि कहते हैं, जो ये नागपुर जो जिसे हम दीक्षा भूमि कहते हैं, इस जगह पर भी जयंती मनाने के लिए, बाबा साहब की जयंती मनाने के लिए कोर्ट की शरण लेनी पड़ रही है। कितनी अजीब बात है। बात यह है दरअसल क्योंकि डॉक्टर Babasaheb Ambedkar को एक जमीन आवंटित की गई थी यहाँ नागपुर में। ये बात है 1976 में डॉक्टर Babasaheb Ambedkar को एक जमीन आवंटित की गई थी। ये करीब 20 एकड़ जमीन है। और इसके बाद जब बीजेपी की सरकार आई, जब, अ, शिवसेना की सरकार आई बाद में, तब इस आवंटित, आवंटन का जो कानून है उसमें बदलाव कर दिया गया और ये बाबा साहब के नाम से आवंटित ये जमीन, जहां पर ऑलरेडी एक स्मारक, एक सांस्कृतिक भवन बना हुआ है, उस जगह को एक प्राइवेट कंपनी को लीज पर दे दिया गया, इसलिए कि वहां पर अब वो अम्यूजमेंट पार्क बनाएगा। गरुड़ा नाम की एक कंपनी जिसमें बीजेपी के भी पूरी, अ, घुसपैठ है, जिस कंपनी में बीजेपी के बड़े-बड़े नेताओं की घुसपैठ है, वो कंपनी अब वहां पर मनोरंजन पार्क बनाएगी, इसलिए उसे लीज पर दे दिया गया। और जब आम्बेडकराइट लोगों ने इस जगह पर जयंती मनाने की सोची, तब नागपुर महानगर पालिका ने इस जगह पर जयंती मनाने की अनुमति देने से साफ मना कर दिया और ये कह दिया कि ये जमीन लीज पर दे दी गई है राज्य सरकार द्वारा, इसलिए आप यहाँ पर जयंती नहीं मना सकते। लिहाजा जो आम्बेडकर, आम्बेडकराइट जो लोग हैं वो कोर्ट की शरण में उन्हें जाना पड़ा। बड़ी अजीब बात है कि भारत जहां पर बाबा साहब का संविधान चलता है, भारत जहां पर ये इस संविधान को लेकर पूरी दुनिया जिसका लोहा मानती है, जिसके ज्ञान का लोहा मानती है, वहां पर उसकी जयंती मनाने के लिए, उसकी इस दीक्षा भूमि में जयंती मनाने के लिए भी कोर्ट की शरण लेना पड़ता है। वो भी अम्बेडकराइट लोगों को, बौद्धों को कोर्ट की शरण में जाना पड़ता है और अब आज उसकी सुनवाई है। देखते हैं कि कोर्ट क्या फैसला करता है या फिर हो सकता है मामले को टाल दे लंबे समय के लिए, क्योंकि इस जगह से सरकार को अब धन अर्जन करना है, इस जगह से कमाई करनी है, इसलिए इस जगह को उन्होंने लीज पर प्राइवेट कंपनी को दे दिया है। यहाँ पर लंबे समय से इस ज़मीन को इस लीज के यानी कि प्राइवेट कंपनी के जो कब्जे से छुटकारा दिलाने के लिए, इस ज़मीन को छुटकारा दिलाने के लिए, इस ज़मीन को बचाने के लिए लंबे समय से यहाँ पर आंदोलन चल रहा है। बहुत सारी महिलाएं लगातार यहाँ आंदोलन कर रही हैं और वो कह रही हैं कि हम मर जाएंगे लेकिन हमारा आंदोलन खत्म नहीं होगा जब तक ये सरकार इस प्राइवेट कंपनी के लीज से इसे वापस अम्बेडकराइट लोगों को नहीं दे देती।
तक हटेंगे नहीं।
बाबा साहब हमारे वास्ते मरे, हम उनके वास्ते मरेंगे, मरेंगे।
न्याय लेके रहेंगे। मरून तरी चालेल।
मरेंगे हम लोग।
हो, येथीच मरू लागे तर.
अंदर
हो, पण येथीच बसू आम्ही. वीस एकर जागा भेटतले.
यहाँ पे तमाम बुजुर्ग लोग लगातार आंदोलन कर रहे हैं। यही वो ज़मीन है जहाँ पर डॉक्टर Babasaheb Ambedkar के नाम से इस ज़मीन को आवंटित किया गया था, एक सांस्कृतिक भवन बनाया गया था, लेकिन भूमाफिया को देने के लिए ये भवन साजिश करके गिरा दिया गया, जेसीबी से गिरा दिया गया।
बात ये कैसे यहाँ पे शादा लगता था, बाबा साहब उन्नीस सौ छप्पन में दीक्षा दिया था, वो वहाँ पे से दीक्षा का कार्यक्रम वहाँ हुआ। कारपोरेशन जब सरकार थी कांग्रेस की, तो उनके जरिए से बाबा साहब का सत्कार के लिए ये कारपोरेशन को दिया। कारपोरेशन ने यहाँ पे बाबा साहब भवन का सांस्कृतिक भवन करके ये दिया। वहाँ पे शादा लगता था, सब कुछ लगता था। उसके बाद में बाबा साहब का यहाँ पे पिक्चर बना था, ठीक है। उसके बाद में पिक्चर बनने के बाद में इन लोगों ने क्या किया, अब ये कोविड की बीमारी थी आई थी, उस पीरियड में घर के बाहर आदमी लोग निकलते थे नहीं थे अपनी बीमारी के वजह से। उस पीरियड में इन लोगों ने क्या किया, टीना लगा करके, टीन लगा करके मशीन अंदर लेके गए गिराने की, और वो उध्वस्त कर डाले, यानी गिरा दिए। और अभी क्या बोलते हैं कि हमने नहीं गिराए, तो फिर गिराया किसने? तुमने नहीं गिराया तो गिराया किसने? तो उस पीरियड के अंदर में बोले दो हज़ार इक्कीस में तूफान आया था, पानी आया था, उस वो भी उसका भी हमने पता निकाले, कोई पानी आया नहीं। पीछे में एक झाड़ था, झाड़ तो था ही नहीं। उसके बाद में जब इन लोगों को मेट्रो का काम था तो यहाँ पे गोडाउन बनाए, जब नहीं गिरा, और जब तूफान आया तो आजू बाजू के झोपड़े नहीं गिरे और तुम्हारे में कोई हानि नहीं हुई, ऐसा इन लोगों का कहना है। इसीलिए हमारा धरना इस महिला का यही वजह है कि हमारा बीस एकड़ ज़मीन हमको होना यानी होना यानी होना, और लेके रहेंगे।
उसके बाद में हमको क्या करना है हमारी जिम्मेदारी है। अगर तुम बांध के देते हो जैसे गिरा है वैसे अगर सांस्कृतिक भवन बांध के देते होंगे तो बाद में तुम बांध के दो, बाजू में हम अपने बच्चों के लिए कॉलेज ये ये वगैरह हम बनाएंगे, ये फिर हमारी जिम्मेदारी।
कितनी अजीब बात है ना दर्शकों कि यहाँ पर बाबा साहब का नाम लेने लेते ही कुछ लोगों को अजीब सी नफरत, अजीब सी सिहरन पैदा हो जाती है। पता नहीं क्यों उन्हें एक अजीब सा लगता है कि बाबा साहब का नाम जब हो जाता है तो इनको तकलीफ़ होने लगती है। और यही कारण है कि हर बार कुछ न कुछ नया बखेड़ा खड़ा कर दिया जाता है।
ये जो ज़मीन है ये गवर्नमेंट ने कारपोरेशन को दी थी। कारपोरेशन ने फिर एमटीडीसी को यानी डेवलपमेंट के लिए दिया। एक्चुअल वो डेवलपमेंट के लिए देना था, वो भूमाफिया को ऐसा लीज के ऊपर देने की ज़रूरत नहीं। उन्होंने अपने हिसाब से डेवलपमेंट करने को ना, क्योंकि वो भी एक यानी सरकारी डिपार्टमेंट है और सरकार की ज़मीन दूसरे को देते हुए सरकार ने फिर अपनी ज़मीन, ऐसा होता नहीं। कानून के हिसाब से अगर देखा जाए तो सरकार की ज़मीन और ये जो ज़मीन है ये यानी जिसको अपन बोलते हैं कि हेरिटेज टाइप की है, जहाँ बाबा साहब का एक स्मारक बनना चाहिए, एक ये होना चाहिए, तो इस हिसाब से दी गई थी। तो इस हेतु न करते हुए इन्होंने जानबूझ के, और यहाँ एक ऐसा षड्यंत्र है कि बाबा साहब के इस ये, इसको ये करने का, जहाँ की इस दीक्षा भूमि में बाबा साहब ने इतना बड़ा धम्म दीक्षा दी, एक सेंटर है, इंडिया का सेंटर है। इस तरीके से अगर इस तरीके से अगर अपने हिसाब से जातिवादी मनुवादी लोगों ने अगर ऐसा किया तो एक बड़ा षड्यंत्र है ये। और आज अपन देख रहे हैं कि भारत में क्या चल रहा है। जब से यहाँ बीजेपी की सरकार आई पंद्रह साल के पहले, उन्होंने इसका रख रखाव करना बंद कर दिया। यानी इसके वजह से क्या हो गया कि यानी जो जिसको अपन बोलेंगे कि विद्रोही लोग जो रहते वो लोगों ने आके यहाँ सब कब्जा करना, बाकी क्या करना, दारू का अड्डा वगैरह ऐसी इस तरीके से। तो उन्होंने फिर बाद में ये किए कि यहाँ एक डेवलपमेंट के लिए करना चाहिए। इन्होंने डेवलपमेंट ना करते हुए भूमाफिया को दे दिया और यहाँ बहुत बड़ा भारी षड्यंत्र है।
एक तरफ जहाँ पर साउथ में इस वक्त तेलंगाना में एक पूरा सचिवालय बाबा साहब के नाम से किया जा रहा है, एक बहुत बड़ी प्रतिमा जो है बनाई जा रही है बाबा साहब की। साउथ में इतना सब कुछ हो रहा है दक्षिण भारत में, लेकिन महाराष्ट्र जो कि बाबा साहब की कर्मभूमि है वहाँ पर ये स्थितियाँ हैं। सोचिएगा आप क्या कहते हैं इस बारे में, अपने कमेंट बॉक्स में आप अपनी बात ज़रूर रखिएगा।